Hello everyone and welcome to my channel Judgements in Criminal Law. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त Amit Kashyap. Friends, freezing of bank account से संबंधित आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने का नोटिस क्या होता है और आपका बैंक अकाउंट फ्रीज होने के बाद कब साइबर सेल आपको इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने का नोटिस देता है और इसके पश्चात आपको क्या करना होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए इसे लाइक कर दीजिएगा and please subscribe my channel and press the bell icon to get all the latest notifications of my new videos. So let's start this video. Friends, investigation join करने के नोटिस को समझने के लिए हमें Freezing Of Bank Account से संबंधित पूरे प्रोसेस को समझने की आवश्यकता पड़ेगी। तो जैसा कि आपको मालूम ही है कि जब भी कोई व्यक्ति अपने साथ हुए किसी फिनेंशियल फ्रॉड संबंधी कंप्लेन साइबर सेल में करता है तो कंप्लेन रजिस्टर होने के बाद उस व्यक्ति को 14 नंबर का एक एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया जाता है। एक्नॉलेजमेंट नंबर मिलने का अर्थ यही हुआ कि साइबर सेल ने जो भी व्यक्ति ने कंप्लेन किया है उस कंप्लेन को दर्ज कर लिया है और उसके संबंध में अब वो इंक्वायरी स्टार्ट करने वाली है। कंप्लेन दर्ज करने के बाद जो भी पैसे का फ्रॉड हुआ है साइबर सेल उस पैसे को ट्रेस करना शुरू करता है और जिस जिस व्यक्ति के बैंक अकाउंट में वह पैसा पाता है उन सारे बैंक अकाउंट्स को साइबर सेल बैंक को आदेश देकर फ्रीज करवा देता है। साइबर सेल को जिस भी बैंक अकाउंट को फ्रीज कराना होता है उस बैंक को साइबर सेल सीआरपीसी सेक्शन 91 और सीआरपीसी सेक्शन 102 के अंतर्गत एक नोटिस देता है और उस नोटिस के द्वारा बैंकों को यह आदेश दिया जाता है कि वह फलां व्यक्ति के बैंक अकाउंट को फ्रीज कर दे। साइबर सेल के इस आदेश के बाद बैंक जो है वह उस व्यक्ति का बैंक अकाउंट फ्रीज कर देता है। अब जैसे कि पहले भी अपने बहुत सारे वीडियोस में मैंने बताए हैं कि सीआरपीसी सेक्शन 91 और 102 का जो यह नोटिस है वह साइबर सेल और बैंक के बीच की बात है। इस नोटिस का आपसे कहीं कोई लेना देना नहीं है, एक्सेप्ट कि इस नोटिस के द्वारा ही बैंक आपको यह इंफॉर्मेशन दे सकता है कि कौन सा साइबर सेल ने आपका बैंक अकाउंट फ्रीज किया है, उनका फ़ोन नंबर क्या है, मेल क्या है और किस ट्रांजैक्शन के कारण आपका बैंक अकाउंट फ्रीज किया गया है। जब आपका बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाता है, आप बैंक को कांटेक्ट करते हैं, बैंक आपको यह जानकारी देती है कि कौन सा साइबर सेल ने आपके बैंक अकाउंट को फ्रीज किया है। इसके बाद जब आप उस साइबर सेल को कांटेक्ट करते हैं तो हो सकता है कि साइबर सेल आपको फिजिकली अपने ऑफिस में प्रेजेंट होकर आपके सस्पिशियस ट्रांजैक्शन संबंधी जो भी एविडेंसेस आपके पास मौजूद हैं उन एविडेंसेस को सबमिट करने के लिए कहता है। आपके द्वारा फ़ोन पे कांटेक्ट करने के बाद जब भी साइबर सेल आपको अपने यहाँ बुलाता है तो यह साइबर सेल के द्वारा कैजुअली कही गई बात होती है। आप चाहें तो साइबर सेल के पास जा सकते हैं और अगर आप न चाहें तो आप साइबर सेल के पास नहीं भी जा सकते हैं। लेकिन इंक्वायरी के दौरान कभी भी साइबर सेल को अगर इस बात की आवश्यकता होती है कि वह आमने सामने बैठकर आपसे बैंक अकाउंट जो भी फ्रीज हुआ है या जो भी फ्रॉड हुआ है उस मसले पर आपसे इंक्वायरी करे, तो साइबर सेल आपको सीआरपीसी सेक्शन 160 के अंतर्गत एक नोटिस भेज सकता है। सीआरपीसी सेक्शन 160 का नोटिस मिलने के बाद फिर आपको साइबर सेल के सामने जाना ही जाना होता है, आप उसे अवॉइड नहीं कर सकते हैं और जो भी एविडेंसेस आपके पास मौजूद होता है उन एविडेंसेस को आपको साइबर सेल को सौंपना होता है। सीआरपीसी 160 का नोटिस मिलने के बाद अगर आप साइबर सेल के सामने नहीं जाते हैं तो फिर इसके अपने लीगल कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जिन्हें आपको फेस करना पड़ सकता है। अब इंक्वायरी पूरी होने के बाद साइबर सेल जिन जिन बैंक अकाउंट्स को क्लियरेंस देता है उन बैंक अकाउंट संबंधी उन बैंकों को एनओसी भेज देता है और बैंकों को निर्देश दिया जाता है कि फला केस में फला अकाउंट संबंधी जो भी इंक्वायरी थी वो पूरी हो चुकी है, इसलिए अब उनका बैंक अकाउंट रिलीज कर दिया जाए। लेकिन किसी भी एक्स वाई जेड रीजन के कारण इंक्वायरी के बाद अगर साइबर सेल किसी भी व्यक्ति के बैंक अकाउंट को रिलीज न करने का निर्णय लेता है तो फिर इसके बाद उस पूरे मामले में एक प्रॉपर एफआईआर दर्ज होता है। उस एफआईआर में नोन अननोन जो भी एक्यूज्ड होते हैं उनके साथ-साथ उन सारे बैंक अकाउंट्स को मेंशन किया जाता है जिनको इंक्वायरी के बाद साइबर सेल ने रिलीज नहीं करने का निर्णय लिया है और इस प्रकार से एफआईआर के बाद इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट होता है। अब यह तो हुआ एक प्रोसेस। दूसरे प्रोसेस में यह भी देखा गया है कि जब भी कोई व्यक्ति अपने साथ हुए फाइनेंशियल फ्रॉड का कंप्लेन दर्ज करता है तो कंप्लेन दर्ज होने के तुरंत बाद एफआईआर दर्ज कर ली जाती है। अगर तुरंत एफआईआर दर्ज कर लिया गया है तो फिर एफआईआर के बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी जाती है। अब इन्वेस्टिगेशन के दौरान अगर साइबर सेल को इस बात की आवश्यकता महसूस होती है कि जिन भी लोगों के बैंक अकाउंट फ्रीज किए गए हैं उनमें से किसी भी व्यक्ति के सहयोग की आवश्यकता है या उनसे पूछताछ की आवश्यकता है, तो फिर इस परिस्थिति में अब साइबर सेल जो है उस व्यक्ति को इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस जारी करते हैं। इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस जो है वो हमेशा एफआईआर के बाद जारी होता है। इंक्वायरी स्टेज पर इस तरह के किसी भी प्रकार के नोटिस जो है वह आपको नहीं दी जाती है। दूसरी बात है कि इन्वेस्टिगेशन के दौरान भी आपको इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस साइबर सेल देगा ही, यह कोई ज़रूरी नहीं है। यह डिपेंड करता है हर केस के फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस पे और किस प्रकार से उस केस का इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है वह इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। इन्वेस्टिगेशन के दौरान सिर्फ अगर उसे इस बात की आवश्यकता महसूस होगी कि आपके सहयोग की आवश्यकता है या फिर आपसे पूछताछ करनी जरूरी है, तभी वह आपको इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस देता है। अगर उसे इस बात की आवश्यकता महसूस नहीं होती है तो फिर इन्वेस्टिगेशन के दौरान भी आपको किसी भी प्रकार का इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस नहीं दिया जाएगा। इन्वेस्टिगेशन Join करने का जब भी ऐसा नोटिस आपको मिलता है तो फिर यह आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उस साइबर सेल के सामने उपस्थित हों और इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करें और जो भी साइबर सेल आपसे पूछताछ करे उसका सही सही और समुचित जवाब दें। इंक्वायरी स्टेज पर अगर आपने साइबर सेल के सामने उपस्थित होकर जो भी एविडेंसेस साइबर सेल ने मांगे हैं, आपने वह एविडेंसेस साइबर सेल को दे दिया है, तो फिर अगर इन्वेस्टिगेशन के स्टेज पर आपको बुलाया जा रहा है तो डेफिनेटली वहां पर आपसे पूछताछ के लिए ही बुलाया जाएगा। दोबारा से आपको किसी भी प्रकार के एविडेंस को सबमिट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर इंक्वायरी स्टेज पर आपने किसी भी प्रकार का एविडेंस नहीं दिया है या फिर रिटन स्टेटमेंट नहीं दिया है तो फिर इन्वेस्टिगेशन स्टेज पर आपको इन्वेस्टिगेशन Join करने के नोटिस मिलने के बाद वह सारे सबूत और अगर पुलिस चाहे तो रिटन स्टेटमेंट भी आपको साइबर सेल को देना पड़ सकता है। हाँ, यहाँ पर यह बात मैं एकदम सफिशिएंटली क्लियर कर दूं कि इन्वेस्टिगेशन Join करने का नोटिस जब आपको मिलता है तो इसके बाद आप किसी भी परिस्थिति में इस नोटिस को अवॉइड नहीं कर सकते हैं। कानूनी रूप से आपको इन्वेस्टिगेशन Join करना ही करना पड़ेगा। अगर आपने इन्वेस्टिगेशन Join नहीं किया तो न सिर्फ आपके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हो सकती है, बल्कि मौजूदा केस में भी आपकी परिस्थिति खराब हो सकती है। इसलिए जब भी इस तरह का कोई नोटिस आए तो इसे बिल्कुल अवॉइड न करें, डिले न करें, बल्कि इन्वेस्टिगेशन Join करें और साइबर सेल को अपना पूर्ण सहयोग दें। आशा करता हूं मेरा यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thanks for watching.